जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। नवरात्रों में ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। माता दुर्गा की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे और बहुत ही अच्छे योग बने हुए हैं। वैसे तो नौ राशियाँ हैं, बेहद ही भाग्यशाली हैं। इन नवरात्रों में ग्रहण का शुभ सहयोग जो इन राशियों को बेहद ही भाग्यशाली बना रहा है। दोस्तों, जब भी ग्रह अच्छी स्थिति में होते हैं और शुभ दिनों में अगर वो अच्छी स्थिति में आते हैं तो हमारी किस्मत बदलना शुरू हो जाती है। मान सम्मान मिलता है, मन चाहा कार्य शुरू हो जाते हैं बनने, जिन कार्यों में अड़चने आती हैं वो रुकावटें दूर हो जाती हैं। पुत्र प्राप्ति का, धन प्राप्ति का योग बन जाता है। जहाँ पर नौकरी चाहते हैं वहाँ पर नौकरी लगती है। व्यापार में उन्नति आने शुरू हो जाती है, ग्राहक आने शुरू हो जाते हैं। साथ ही हमारे कार्यों में वृद्धि होती है। देवगुरु बृहस्पति, सूर्य, बुध, ये अगर अच्छी स्थिति में हो, मंगल अच्छी स्थिति में हो तो हमारे सभी कार्य बनते हैं। उसी प्रकार से नवरात्रों में भी बहुत ही अच्छे योग बने हुए। सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। नवरात्रों में भाग्यशाली राशियों में से एक है ये। इसके योग अच्छे बने हुए हैं। बस स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना है और पैसा कहीं ज़्यादा नहीं लगाना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। प्रतिदिन माता दुर्गा की आराधना करें, आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। दूसरी जो राशि है वह है वृषभ राशि। ये राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। इन राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। माता दुर्गा की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। कोई शुभ समाचार मिलेगा, स्वास्थ्य में लाभ मिलेगा, गया हुआ पैसा वापस आएगा और घर वालों का भी आपको सहयोग प्राप्त होगा। दूसरी जो राशि, तीसरी जो राशि है वह है सिंह राशि। बहुत ही भाग्यशाली राशि है। इस राशि के जातकों को विशेष लाभ मिलने वाला है। जातकों को विशेष लाभ मिलेगा। पुत्र धन के योग बने हुए हैं, बाहर जाने के योग बने हुए हैं। बहुत ही अच्छे योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। चौथी जो राशि है वह है कन्या राशि, जो बेहद ही शुभ रहने वाली है। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। माता रानी दुर्गा की कृपा से और साथ ही भगवान शिव की कृपा से आपके कार्य बनेंगे। प्रतिदिन माता की पूजा आपको करनी है। माता को एक पुष्प अर्पण करना है। प्रतिदिन माता को फल अर्पण करने, मेवा अर्पण करनी है, पंचमेवा अर्पण करनी है और माला से एक माला प्रतिदिन माता के मंत्र का जाप करना है। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। अगली जो राशि है ये राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है, मकर राशि। और उसके बाद में छठवीं राशि है मीन राशि। ये राशियाँ हैं नवरात्रों में बेहद ही शुभ रहने वाली, इनका योग बहुत ही अच्छा है। आप सभी राशि वाले माता को नैवेद्य अर्पण करें और प्रतिदिन माता की पूजा करें, आपको विशेष लाभ मिलेगा।